अब मैं हिंदुस्तान की किस्मत पलट दूंगा।
दोस्तों फिल्म Sooryavanshi, जिससे हम सबको उम्मीद है कि इस बार यह फिल्म हम सबके बीच में 300 करोड़ का आंकड़ा पार करेगी, पर दोस्तों किसी कारण के चलते यह फिल्म हर बार पोस्टपोन कर दी जाती है और दोस्तों इस फिल्म की release date आगे बढ़ जाती है। दोस्तों यह फिल्म सबसे पहले रिलीज़ होने वाली थी 24 मार्च को, पर दोस्तों कारणों के चलते यानी कि लॉकडाउन लगने के वजह से इस फिल्म को रिलीज़ नहीं करा गया। उसके बाद में दोस्तों अगर बात करा जाए तो इस फिल्म को राधे the most wanted के साथ में रिलीज़ करना था, पर दोस्तों दोनों ही फिल्मों की release date और दोस्तों दोनों ही फिल्मों को आगे बढ़ा दिया गया। उसके बाद में दोस्तों बात करी जाए तो यह फिल्म हम सबके बीच में रिलीज़ होने वाली थी ईद के मौके पे, पर दोस्तों इस फिल्म को ईद के मौके पे भी रिलीज़ नहीं करा गया क्योंकि दोस्तों थिएटर्स को 100% ऑक्यूपेंसी पे नहीं खोला गया था। अब दोस्तों बात करी जाए कि यह फिल्म हम सबके बीच में जहां पर 30 अप्रैल को रिलीज़ होने वाली थी, तो क्या दोस्तों यह फिल्म हम सबके बीच में 30 अप्रैल को रिलीज़ हो पाएगी या फिर नहीं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जहां पर आप सभी को पता है कि महाराष्ट्र हमारी बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री का एक काफ़ी बड़ा और दोस्तों एक काफ़ी अहम हिस्सा है, जिसकी वजह से दोस्तों वहां से काफ़ी बड़ा कलेक्शन आता है फिल्मों को लेकर के। अगर बात थोड़ी-थोड़ी करें तो इस फिल्म से रिलेटेड वहां पर कई सारे सीन्स दर्शाए गए हैं और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म को अगर वहां पर रिलीज़ करा जाता है तो लगभग 40 से 50 करोड़ रुपए ये फिल्म महाराष्ट्र से कमा सकती है। पर दोस्तों इसको चलते ही हम सबके बीच में महाराष्ट्र सरकार ने लॉकडाउन लगा दिया और दोस्तों शाम के टाइम पे थिएटर्स बंद कर दिए। यानी कि दोस्तों सरकार का कहना यह है कि 8 बजे सभी मॉल्स, सभी थिएटर्स और दोस्तों जितनी भी भीड़ भड़क्के वाली जगह हैं जैसे कि बाज़ार, ये सब बंद हो जाने चाहिए। यानी कि दोस्तों अगर फिल्मों को शो देखने के लिए मिलेंगे तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो नाइट के शोज रहेंगे वो बंद हो चुके होंगे। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि ऑडियंस ज़्यादातर शाम का और रात के शोज़ ही देखने आती है, क्योंकि दोस्तों इस टाइम पे ही ऑडियंस फ्री होती है। अब दोस्तों बात करी जाए कि अगर ये फिल्म हम सबके बीच में 30 अप्रैल को रिलीज़ होती है और दोस्तों महाराष्ट्र में इस फिल्म के शोज़ नहीं लगाए जाते हैं तो इस फिल्म के कलेक्शन में काफ़ी ज़्यादा बड़ा उतार देखने के लिए मिल सकता है, जो कि आपको हम सबके बीच में रिलीज़ हुई फिल्म मुंबई सांगा में देखने के लिए मिला था। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि अगर यह फिल्म हम सबके बीच में 30 अप्रैल को रिलीज़ हुई तो क्या सही से कारोबार कर पाएगी या फिर नहीं? और दोस्तों आपको क्या ये भी लगता है कि ये फिल्म हम सबके बीच में 30 अप्रैल को रिलीज़ नहीं करी जाएगी? क्योंकि दोस्तों अभी ऑडियंस की तरफ से और दोस्तों जो इस फिल्म के मेकर्स हैं उनकी तरफ से कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं करी गई है। चलिए दोस्तों जब तक के लिए मैं अलविदा चाहूँगा आप सभी से अपने अगले वीडियो के लिए। दोस्तों ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।